हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल वाइफाइक की फ्रेंट्स अच्छ वीडियो में। इंड़ो पलाज्मिक रिटीकुलम में है यंधि में इंगले में इसे इंड़ो पलाज्मिक रिटीकुलम ठीक है तो यह जो endoplasmic retoculum है यह अखिर में है क्या तो यह भी फ्रेंड एक प्लास्टीड यह मेट्र कंडिया के भाती यह कोशिकांग है ठीक है यह कोशिका के अंदर में यह मौजूद रहता है ठीक है इसे पादा पौर जन्तु दोनों कोशिकों में यह पाए जाता है ठीक है तो य सबसे पहले इसका खोज जो किया गया था यह गार्नियर नामा के वेग्यानिक थे उन्होंने जो है इसको मतलब खोजा नहीं था मतलब का सकते हैं सरपर्थम जो है इन्होंने इससे देखा था ठीक है किसने गार्नियर ने और इसको जो है फुकारा था इरगास्टो प्लाज के नाम से इसे संभोधित किया था है इसे इंडपलाज्मिक रिटिकलाम नहीं कहा था इन्हों ने उसके कुछ दिन के बाद जो है 1945 के आसपास में लगवा पोर्टर ने जो है पोर्टर नाम के बिज्ञानिक ने जो है इसका इसको खोजा और इसका नामकरान जो कि तो इसव इंडपलाज नहीं के बाद कुछ ये सबसे पहले से झाजा और इसका नामकरान क्या खिया था है तो आप पार Caleb उनले जो है इसका क्या काम क्या है तो बात आति है कि कि ये ईम्देपलाजिंग रेटिकलं का काम क्या है था क्या काम है ठीक है तो जिसे कि हमारे सरीर में हड़ी का जो काम करता है हड़ी जो काम करता है हमारे सरीर में वही काम जो है जो कोशी काम है यह इंडुपलाज्मी रेटिकुलम कर देता है जिसे आप घर बनाते हैं तो घर में जो जिसे पीलर बगरा देते हैं या उपर से ग्रे हड्डिव क्या काते हैं कंकाल तंत्र ठीक है स्किल्टन सिस्टम उसी तरह से यह सेल को यानि कोशिका को यह बजबुती परदान करता ठीक है यह इंडुपलाज्मिक रेटिकुलम ठीक है इसलिए इसे रेटिकुलम का जाता है इंडुपलाज्मिक रेटिकुलम ठीक है छमोंति मैं जो आता current फ्रेल्ड यह क्या है और इसके आगे और आपर भी हम लोग पढ़ेंगे यृ टिकुलांग के बारे में ठीक है तो सबसे पहले जो मिए से जा सुने Scout और निभी कशीका काता ही। जा को जाता हैं कि परीचे के बात करें अगर परीचे में तो सबसे पहले अंतह गाल है। जिसे 헤ा मुझात किन वाले इसेल है। छैल के अंदर यह Canadian है और decrease में में इसका इमेज्ज यहाँ प्रंड मेनよし बना दिया है। उस प separation . अब बात आती है कि किस चीज का यह बना होता है इस प्रोटीन का क्या नाम है ? तो लैपोपोटीन ही तो लैको प्रोटीन जो है उस प्रोटीन का नाम है जिससे यह बना होता है ठीक है उसके बाद है इसे जो जिल्लियों का तंत्र यानि सिस्टम आप मेंब्रेन इसे कहा जाता है क्यों कहा जाता है तो यह फ्रेंड जो है जो जिल्लियों का निर्मान करता है यह सेल के अंदर में यह जेल्ट मॉंन करता है और जिल्ली नो सरने स्ना के और से युकर बहुत साल के bleibt I देख सकते हैं आप यह रफ इंडो प्लाज्मिक रेटुकलम है और यह स्मूथ है ठीक है तो इसलिए से जो है जिल्लियों का तंत्र इसे कहा जाता है तंत्र का क्या मतलब है तंत्र का मतलब उता है सिस्टम सिस्टम मतलब जैसे स्कल्टन सिस्टम पढ़ते हैं पाचन तंत्र म बहुत सारा पाचन ग्रंथियां मिलकर के जो है पाचन तत्र मनाती है उसी परकार जो है बहुत सारी हड़ी मिलकर स्कल्टन सिस्टम बनाती है ठीक है उसी परकार से जो है ये जो है बहुत सारा जिल्ली मिला करके जो है ये एक तंत्र का निर्वान करता है ठीक है इसलिए से ज develop cell है उसमें जो शिर्फ पाया जाता है ठीक है एंडिफॉज्वी रिटकुलम किसमें पाया जागा तो सभी यू क्रेटिक्स कोशिकवों में पाय जागा ठीक है और यह संतंदारियों के और प्रोकृरिक्टिक सेल में जो है ये मौझूद नहीं होते हैं ठीक है इसमें अस्तंधरियों के और क्रोक्रिंट्टि एफेशनками फ्रिंट कि प्रोक्रिंटीं इस français उसमें मेंब्रेंजम और तर 10 यह होगे तो क्यों कि इसका काम यह जाली का निरो मानँ करना ठीक है तो вокругrh09 में यह नहीं पर जाएगा ओर बात करने हम और अस्तंधर्यों को जी से की भूत जाएका और इस में으니까 कें नहीं पर जाता हैyy जब खेंद्रक कीने पbn जाएगा तो हुए काम नहीं के नहीं कर छाएगा तो पहिद्र इसकाप नहीं होता है वहां वहां पर क्योंकि आ पास में ही ये मजूद रहता ये के दर्यक से जुड़ा रहता है इसलिए ये असे दर्यों के RBC और प्रोक्रिटिक सेल में ये नहीं पाए जाएगा ठीक है और अब बात करते हैं इसका कारे की तो इसका क्या क्या कारे है इसे इंडुपलाज्मिक रेटिकुलम को मैंने कहा कि ये अन्ता कंकाल है ये ये जो है अनुवानसीक पदार्त का जो है यानि जैसे मान लिजे ये सेल है यहां पे इंडुपलाज्मिक रेटिकुलम है ये जो है अनुवानसिक पदार्थ का पथ परदान करता है। इंडोपलाज्मिक रेटिकुलम यहां पर आप देख रहे होंगे यह पथ यानि रास्ता बना हुआ है। अनुवानसिक पदार्थ जैसे कि DNA वगरे सबको नुकेलियस से सील के बाहर ही भागाव तक पहुचाने का कम करता है। यह इंडोपलाज्मिक रेटिकुलम ठीक है। इसलिए यह अनुवानसिक पदार्थ का क्या करता है। परिवहन करते हैं। उसके बाद है कि यह तिसरा डंबर है जिल्लियों का निर्मान थी यह मैंने बता दिया है यह जिल्लियों का निर्मान करते हैं। जिल्लियों का निर्मान किससे होता है। जिल्यों का निरमान होता है यह लितीड और फैट्स जैनि लिपीड और बसा के द्वारा ज़ bestimmत जिल्यों का निरमान होता है यह जिल्यों का निरमान करतें आप यह यॉपक ग्लुवकोज में परतित कर देते हैं गॉपए का परिक्रिया को बोला जाता है तो गुलकोज को बनावाने जोर्ञ परिक्रिया कोJustThank you को बैकर जाता है तो श्लाइस सकते हैं, और इस time काम है दिटॉक्सीफिकेसन यानी विसक्तन यानि विसक्तन जिसे और जहर सब का जो भीश होता है उसे ठीकिन तो यह लिबर इनि लिबर में भ़ूध बड़ी महली यह पाए जाता है यह है और रखनी मातना हे सबसे अधिक मातरा में भाप आ पते यह क्से को खतम करना इसका काम न है तो यह कहों पर पाएugा पॉर आप सब Sanctile हैं फ्रेंट जो जहर वगरा होता है तो उससे जो है लिवर इसे डिटक्टिस करता है ठीक है कि इसलिए भहीं पर यह पाए जाएगा ठीक है उसके बाद आते हैं इसका जो इसे जो दो परकार से से बांटा गया एक स्मूथ इसमूथ यार और एक रफ यां ठीक है इसमूथ यार और रफ यार में जो है हम लोग डिफरेंस समझेंगे जैसे कि इसमूथ यार में जो रवसम परजेंट नहीं होता है तो इसलिए से इसमूथ रवसम बोला जाता ठीक है जबकि रफ यार में जो है रवसम मौजूद होता है यानि आप यहापर इमेज में देख स यहां पर यह क्या है रफ यार का यानि निकुलियस के बाहर में जो सबसे पहले सटा कॉन रहेगा यह रफ वला रहेगा ठीक है और रफ पे यह आप बिंदा बिंदा देख रहें कला कला यह राइबसॉम है क्योंकि राइबसॉम का फ्रेंड अब हम लोग पढ़ेंगे जो है का निर्मान गुलेस करता है यहां पे रिपोसों का निर्मान होने के बाद राप यहां पर रफ ये पर यह चिपक जाता है यहां पर इस तरह कि पकता ए और किसले चिपकता है तो फτεं और जिस यह जो चिपकता है फिरण यह रिवब फोरिन प्रोटीन के मदद से जो है यह वहां पर चिपका रहता है किस यानि फेविकॉल का काम यह रिवब फोरिन प्रोटीन करता है वहां पर यानि इसके चिपकने में यह प्रोटीन बहुत इसे मदद करता है ठीक है यानि फेविकॉल करेंगे हुआ कर humor का का मकरता है यहां पर यहां पर बना निरमाना ईपा उसके बाद यहां पर इस में सट गया रॉफ में और उसके बाद कुछ और रवेसंगे वह सेटीब हो देज olm आइद लेट ऐसा आई Cassidy us के बाद निरमान करता सिनुपे यहां जो मॱन ग thriving का निर्मान करता है ठीक है उसके बाद है इसकोर्बिक एसीड यानि इसकोर्बिक एसीड का भी जो है यह सेक्रेशन करते हैं ठीक है यानि संसलेशन करते हैं और उसके बाद मैंने बताया था कि विसालता कम यानि टॉक्सिफिकेशन का कम यह करता है ठीक है यानि इसमूद इस प्रपाइबuse 2 ऐसलिए से स्मुत भूले हता है और इस पर इसों से मजोद नहीं होता है ठीक función को दोब यह जो पुद्हों में सपहस्व detta Latoya कौन उसका भी निर्मान ये करता है कौन तो इसमूथ इयार ठीक है तो इसके बारे में थोड़े हम लोग देख लेते हैं जिसे कि ये क्या है कोशिकांगा यानि और गनल है और इसका काम क्या है इस परोसम का पादप में तो इसका काम है लिपीट का भंडारन अब हम संसलेशन में ज ये भाग लेते हैं किसमें लिपीट के भंडारन में और संसलेशन में भाग लेते हैं और उसके बात यह जो हेस्टिन यहोंने 2018 के आसपास में इसने देखा था इसे उसके बाद जो है कि खोज की बात करें तो थो फैरनर्य ने जो है इसका खोज किया था और यादी नमकरन का बात करें तो प्लिए लेशान में जिसका नाम करका था था है के फिन तीन चørप घ्यानिया काँ आप याद रखैंगे किसने सबसे पहले देखा थिक dipping और अधर न किसने किया तो यहां पर और यहां पर रफ यार में जो है एक जिसे कि आप जानते हैं जिसे कि यह रफ है रफ है रफ है इंडो प्लाजमी रेटिकुलम है तो रफ में जो यह चिप की हुए है रवसों यह रवसों का निर्वान करते हैं यानि का सकते हैं कि यह जो है इंडाराक्ट रूप से प्रोटी करते हैं इसलिए इसे इंडिरेक्ट रूप से कह सकते हैं ठीक है एक बार हम लोग रिभीजन कर लेते हैं जिसे की सबसे पहले सबसे पहले जो है गार्णियर ने इसे देखा था और इसे इरगश्टुपलाज में नाम दिया उसके बाद जो है पॉल्टर ने इसको खोजा और चाल में नामकरंड किया उनागेश्टपलाज में उसके बाद परीचय में आता है कि इसे जोई चोजिका कांता कंकाल बोला जाता है इसकेलटर शिस्टेम बोला जाता है ये जोलाँ प्रोछीन कि बनी होती है और इसे जिलियों का तंत्र भी इसे का जाता है ऐने हमिने योख्रेटिक और अश्तंधरियों कunden की रिज़ें अियुकरेटिग ये नहीं पाइक जाते हैं और यह अंता कंकाली और अन्वानसिक पतार्दों का पत का काम करता है और जिल्ली का निर्मान करते हैं और गलेकोजन से गुलकोज का निर्मान करते हैं और डीटॉक्सिफिकेशन का काम करते हैं ठीक है प्रेंट तो यह वीडियो कैसा लगा कोमेंट बॉक्स में जरूर झाल